अगे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है एक ऐसे चैनल में जहां पर तंत्र क्रिया मन्तर उपाए प्रयोग सभी तरह से आपको बताइजाते हैं वित्रो तंत्र की क्रियाओं में बहुत से ऐसे उपाय हैं जो आदमी बड़ी आसानी से कर सकते हैं और बहुत ही ज्यादा सफल परिणाम ला सकते हैं कई बार व्यक्ति ऐसा सोच रखता है कि उसे बहुत मेहनत करना पड़ता है, बहुत मंत्रों का जाप करना पड़ता है, बहुत दिनों तक प्रयोग करना पड़ता है, तब जाकि कुछ सिद्धी हासिल होती है, तब जाकि कुछ परिणा मिलते हैं, तो कुछ ऐसे अच्छो प् पहुंचना जरूरी है उस प्रयोग को जीज प्रकार गडित के अध्यापक जो होते हैं वह विद्यार्थी को सुत्र बताते हैं और विद्यार्थी उस सुत्र से जीवन भर जो भी गडित की समस्या है उसे हल कर सकते हैं अगर वह उस सुत्र को सिख गया तो तो वही चीज जि चाहते हैं, इस वीधी से संभोग वश्य करण होता है, तो एक वेक्ति पर सिर्फ एक ही बार कर सकते हैं, और इसका असर आपको एक दिन में ही पूर्ण रूप से दिख जाएगा, वह खुद बखुद आपके पास हाजीर हो जाएगी, जिसके उपर भी करेंगे, इस्त्री और पूरुस दोनों ही कर सकते हैं, करना क्या है, अच्छु प्रयोग एक कपूर लेना है, और कपूर में आपको पेसाब करना है, जी हाँ, जिसे मुत्र त्याग कहते हैं, पेसाब करते हुए इस मंत्र का उच्चारण करना है, और उसके बाद उस इस्त्री पूरुस का नाम मन में सोच कर लेना है उसकी कलपना करके फिर बस आप वापस आएं और पीछे मूड के ना देखें बांकी का काम यह मंत्र का प्रयोग कर देगा आपको अगले ही दिन इसका परिणाम देख जाएगा मित्रो अधिक जानकारी के लिए नंबर पर वाट्चाप या मैसेज कर सकते ह सब्सक्र कर देखें